हर खबर पर होगी आपकी पकड़। डाउनलोड कीजिए ABPLIVE ऐप।
समय हो गया है विशेष बुलेटिन का। मेरे साथ मौजूद हैं पिंकी खंडेलवाल। प्रधानमंत्री मोदी ने आज बंगाल में वर्चुअली पूजा पंडाल में शामिल हुए और इसके बाद एक रैली को संबोधित भी किया। भाषण की शुरुआत में मोदी ने पश्चिम बंगाल के महान विभूतियों को याद करते हुए अपने भाषण की शुरुआत की और उसके बाद महिला शक्ति का और कोरोना महामारी का जिक्र भी किया। साथ ही बंगाल में दुर्गा पूजा और इसकी खासियत का भी जिक्र किया। दिल्ली से रैली को संबोधित करते हुए मोदी ने बंगाल की सियासत को साधने की कोशिश की। मोदी ने कहा कि बीजेपी की केंद्र सरकार पूर्वी भारत के विकास के लिए निरंतर फैसले लेती रही है। मोदी ने कहा, पूर्वोत्तर के इस मिशन में पश्चिम बंगाल को महत्वपूर्ण भूमिका निभानी है। आगे बढ़ते हैं। बिहार की चुनावी जंग में बीजेपी ने जनता के सामने अपना घोषणा पत्र पेश किया और बड़े-बड़े वादे किए, जिसमें सबसे बड़ा वादा आरजेडी के 10 लाख नए रोजगार के जवाब में 19 लाख रोजगार के अवसर पैदा करने का है। बीजेपी इसे आत्मनिर्भर बिहार का रोडमैप बता रही है। बिहार में नया आईटी हब बनाने का खाका पेश कर रही है। इस घोषणा पत्र के साथ ही बीजेपी ने नारा दिया है कि भाजपा है तो भरोसा है। बीजेपी की ओर से घोषणा पत्र जारी करने वाले नेताओं में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन भी शामिल थी। निर्मला ने घोषणा पत्र में मौजूद एक और बड़े वादे, कोरोना की फ्री वैक्सीन देने का ऐलान किया। बीजेपी ने फ्री वैक्सीन का जो वादा किया है उस पर बिहार की राजनीति में बवाल मचना शुरू हो चुका है। सवाल उठ रहे हैं कि क्या फ्री वैक्सीन का हक सिर्फ बिहार को है, जहां चुनाव होने वाले हैं? बतौर केंद्र की सरकार बीजेपी को तो पूरे देश के लिए फ्री वैक्सीन मुहैया करानी चाहिए। आरजेडी ने ट्वीट कर कर बीजेपी पर हमला बोलते हुए कहा कि वैक्सीन देश की है, बीजेपी की नहीं। आरजेडी के मुताबिक बीजेपी मौत का भय बेच रही है। इसके बाद बीजेपी को भी सफाई देनी पड़ रही है। भारत में रक्षा क्षेत्र के लिए आज एक अच्छी खबर विशाखापट्टनम से आई, जहां आईएनएस कावरत्ती को औपचारिक तौर पर नौसेना के बेड़े में शामिल किया गया। नब्बे फीसदी स्वदेशी सामग्री से बना ये युद्धपोत कावरत्ती दुश्मनों के रेडार की पकड़ में नहीं आएगा। इसके साथ ही आज डीआरडीओ को भी एक बड़ी कामयाबी मिली। स्वदेशी तकनीक से बनी anti tank guided missile Nag थलसेना में शामिल होने के लिए तैयार हुई। आज पोखरण रेंज में इसका आखिरी परीक्षण किया गया, जो कि सफल रहा। तो चलिए अब मुझे दीजिए इजाजत, फौरन लौट के आ रहे हैं और ढाई बजे सास बहू साजिश देखना ना भूलें।
ABP News आपको रखे आगे।